नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे onlyairway.com के आज के YouTube वीडियो में दोस्तों, आज हम एक निया टॉपक लेकर के आपके सामने हाजुर हुए हैं दोस्तों, डिस्कस करने से पहले जल्दी से आपसे एक बार रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों, लाइक और शेर भी जुरू करें तो दोस्तों, आएए शुरू करते हैं हच का टॉपिक देख लेते हैं क्या है और इसमें आयरुवेट का क्या योगदान है दोस्तों, आज हम चाच पीने के चमतकरी लाबों के बारे में डिस्कस करेंगे और दही में चाल कुना चल में लाकर जो चाच बनता है वो ही लाबकरी चाच है ना कि आप जो पैकेट बन चाच या डबबा बन चाच मारकेट से लेके आते हैं तो चाच बनाने के बारे में तो आपने जान लिया लेकिन इसके जो लाब हैं उनके बारे में जान लेते हैं गर्मियों में रोजाना चाच का सेवन अमरित के समान है इससे चेहरा चमकने लगता है खाने के साथ चाच पीने से जोडों का दर्थ में राहत मिलती है चाच कैलिक्षियम से भरा होता है इसका प्रतिन सेवन करने वाले को कभी भी पाचन समंदी समस्याएं नहीं होती खाना खाने के बाद पेट भारी हो जाना अरुची आदी दूर करने के लिए गर्मियों में चाच पीना जोड़ी है और प्रतिन अगर आप चाच पीते हैं तो आपको इसके ठेरों लाब होगे उनी में से कुछ आज हम आपको बताने जा रहे हैं एसीडीटी से इसमें लाब होता है गर्मी के कारण अगर दस्त हो रही है तो बर्गत की जटा को पीस कर और चाच मिला कर पीएं इससे आपको लाब होगा और अगर कब्स है तो अजवायन मिला कर चाच पीएं इससे आपको लाब मिलेगा बटर मिल्क में विटामिन C, A, E, K और B पाई जाते हैं शरी के पोशियम की जरूरत को पूरा करते हैं और दोस्तों ये स्वस्ते पोशिक करते हूं जैसे लोहा, जस्ता, फॉस्फोरस और पोटेशियम से बढ़ा होता है जो की शरी के लिए बहुत जरूरी मना जाता है और दोस्तों जो चाच आप कंजियम कर रहे हैं वो अगर देस्ती गाए के दूप से बना हो तो उसका अधिक फाइदा बता है और ये चाच अगर आप बना रहे हैं तो ये निश्चित करने के आप घर में खुदी बनाएं तो चाच के अंगरनित फाइदे हैं दोस्तों जिसमें से कुछ हमने आप से डिस्कूस की है तो आप भी चाच का सेवन जरू करें जैसा की बताये गया है आपको भी निश्चित रूप से जो लाब बताये गए हैं वो मिलने चाहिए तो दोस्तों आप ये करें और आपके जो भी फीडबेक्स हैं कमेंट्स हैं वो आमासे शियर दो